आज जिस मतवपूर्ण जानकारी को लेकर मैं आप लोगों के वीच उपस्तित हूँ ये संबंधित है PG Admissions in Colleges जैसे कि आपको पता है हिमांच पुर्देश उनिवेसिटी और सरदार पटेल उनिवेसिटी ने अपना कांस्लिंग शेडियूल निकाल दिया है तो साथ ही बहुत सारी जो SPU और HPU से संबंधित जो Colleges है वहाँ पर भी PG प्रवेश की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है Counseling Come, Admission Form, Online और Offline Mode में जारी कर दिये गए हैं तो किन-किन Colleges में Online Mode में होगा, Offline Mode में आप अपलाई कर सकते हैं यदि आपको लगता है कि HPU या SPU में आपकी संभावना नहीं है तो आपके नजदीक यदि ये Colleges पढ़ते हैं तो आप इनके Counseling Come Admission Form भरकर आप यहाँ पर seat प्राप्त कर सकते हैं तो आज इस वीडियो में मैं बात करूँगा Government College देहरी जो है District Kangra में स्तित यहाँ पर MA, MSC की कौन-कौन सी seats है उनको किस तरीके से fill किया जाएगा साथ में इस वीडियो में मैं बात करूँगा Government College मंडी की यहाँ पर भी आपके पास PG प्रवेश के लिए आवेदन ओपन हो गए हैं इसके अरवा बात करें कि हिमाचल प्रदिश University Department of Evening Study यदि आपको लगता है कि हमाचल प्रदिश University में आपका सेलेक्शन नहीं हो पारा तो इसका जो सेंटर है Department of Evening Study यहाँ पर जो कोर्सिस है M.com वहाँ पर आप किस तरीके से प्रवेश पा सकते हैं तो वीडियो में अंत्य तक बने रहें यदि आप चैनल पर नए हैं तो इस तरीके के अपडेट के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और टेलिग्राम चैनल आप जोइन कर सकते हैं लेटेस्ट अपडेट के लिए तो किस तरीके से एक्जामेनेशन फॉर्म फ्यूर्म करना है जो एड्मिशन फॉर्म है वो ऑनलाइन है उसकी वैप साइट आपको इस वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगी तो वहाँ पर आपने जो क्या करना है कि यहाँ पर जो कोर्सीज है उनकी जानकारी पहले आप लोगों को दे देता हूँ पर इतना ध्यान रखें कि यहाँ पर जो ऑनलाइन काउंसलिंग का मैड्मिशन फॉर्म है वो ऑनलाइन भरा जाएगा गॉर्मेंट कॉलेज देरी जो है डिस्टिक का अंगडा में यहाँ पर जो जो आपको कोर्सीज है यह आज धिनाक 22-2023 का जो यह नोटिफिकेशन निकाला गया है तो यहाँ पर इस कॉलेज में आप अगर एडमिशन चाहते तो यहाँ पर M.A.M.S.E. Math में यहाँ पर 40 सीट है M.A.C. Physics में यहाँ पर 30 सीट आपको मिल जाएगी और M.A. Economics अगर आप यहाँ से करना चाहते हैं तो 40 सीट है यहाँ पर है तो यहाँ पर केवल M.A.M.S.E. Math, M.A.C. Physics और M.A. Economics आप यहाँ से कर सकते हैं और यह कॉलेज की ओफिशल वेबसाइट है जो आपको वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी तो आप जो है ओनलाइन वेबसाइट पर जाकर आप आवेधन कर सकते हैं लास्ट डिट जो आवेधन की है वो है 37,2023 तो आप इससे पहले इस कॉलेज में अगर अडमिशन लेना चाहते हैं अगर आपका अंगड़ा के आसपास से हैं अगर आप सीट चाहते हैं तो यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं तो यहाँ पर मैंने आपको बता दिया HPU के एंट्रेंस टेस्ट के बेस पर यहाँ पर जो है मेरिट लिस्ट पर ना दी जाएगी जितने लोग यहाँ पर काउंसलिंग फॉर्म भरेंगी तो MA, MSC मैथ्रेक्स की 40 सीट है और MA Economics की यहाँ पर 40 और MSC Physics की यहाँ पर 30 सीट है यदि आप College को Contact करना चाहते हैं तो यह College का Contact नमबर है College को भी आप Contact कर सकते हैं किसी भी परकार की अगर आपको अस्विदाती है तो सबसे पहले आपने करना क्या है? College की Official वेबसाइट पर जाना है फुरा का पूरा Form फिल करना है, Admission Pay करनी है और फिर वो निरधारी डेट पर आपको Counseling के लिए बुलाएंगे अब बात करते हैं बलब, Government College, मंडी की यहाँ पर भी Online आवेदन जो है मांगे गए हैं तो यह रहा Notification Online Admission Portal जो है Open कर दिया गया है MA English, Hindi, Political Science, Economics, MA, MSC, Mathematics और MCOM यहाँ पर जो है यदि आप MA English में मंडी मैट विशन चाहते हैं हिंदी में, Political Science में, Economics में या MA, MSC, Mathematics में, MCOM में 2023-2024 के सेशन के लिए तो आवेदन आप फिल कर सकते हैं और यहाँ पर जो आवेदन है वो Online होगा तो यह कहा गया है सभी स्टूडेंट्स के लिए MSC, Mathematics, MCOM जो है 2023-2021 से 30 जुलाई तक आवेदन करें Government College मंडी में भी आप Online जो है इनकी Official Website आपको वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी तो Online आपने अपलाई करना है इनकी Website पर जाकर तो Submission of Application जो है 21 से 30 जुलाई तक आप Online एप्लिकेशन सब्मिट कर सकते हैं जो पहली Medit List यहाँ पर डिस्प्ले की जाएगी वो है 3 अगस्ट 2023 को और फीस सब्मिट करके जो है आपको 4 और 5 अगस्ट 2023 को अपनी सीट कनफर्म करनी है तो Government College मंडी में अगर आप इन Courses में जाना चाते है M.A.C. Mathematics, M.Com इसके अलावा M.A.K., M.A. Hindi, English, Political Science है यहाँ पर तो आप Apply यहाँ पर कर सकते हैं इसके अलावा बात करें यहाँ पर Master Degree में कितनी कितनी सीटे हैं तो M.A. में जो है M.A. English, Commerce, Economics, Hindi, Mathematics, Political Science यहाँ पर जो सीट्स है वो 35 है जिनमें 10 सीट्स जो है various category के लिए reserve की जाती है और M.A.C. Mathematics में यहाँ पर जो सीट्स है 35 सीट्स है जिनमें 10 सीट्स जो है M.A.C. में यहाँ पर 35 सीट्स है जिनमें 10 सीट्स category के लिए reserve की जाती है अगर बात करें एमकॉम की तो एमकॉम में भी यहां पर 35 सीट्स है जिन में से 10 सीट्स रिजर्ब की जाती है गुवर्मेंट कॉलेज मंडी में रिजर्ब के टकेरी के लिए अब बात करते हैं हिमांचरप्रदिश यूनिवरसिटी डिपार्टमेंट अब इबनिंग स्टडी सबसे पहली बात तो इबनिंग स्टडी के लिए यह अवे क्लियर नहीं है कि आपने ऑनलाइन जो है मोड में एप्लिकेशन फॉर्म देने हैं या ओफलाइन मोड में एप्लि एडमिशन नोटिस पिछले कल जारी हुआ था 2023 के जो PG कोर्सिज है यहां पर MA, MCOM है इस कॉलेज में तो फॉर्म सम्मिशन जो है 24 जुलाई से 31 जुलाई तक होगे डिस्प्ले ऑफ मेरिटलिस जो है डिपार्टमेंट आफ इवनिंग स्टडी में एक अगस्त 2023 को होगी और जो है दो और तीन अगस्त 2023 को होगी लेट डेट फॉर अडमिशन अंगेंस्ट बेकेंड सीट या दिवस्ति है तो तीन और चार अगस्त को होगी और अडमिशन अप्रूबल बिद अप्रूबल ऑफ ऑनुरूरबल 22 चांसलर 6 से 19 अगस्त 2023 को होगी यह नोटिविकेशन नि है अगर आप अप्लाइ करना चाते हैं तो फॉर्म आपको प्रोस्पेक्टर्स में मिल जाएगा बैब साइट का लिंक में आपको जो है वीडियो के लिंक डिस्रिप्शन में दे दूँगा वहां से आप प्रोस्पेक्टर्स डाउनलोड करें और वहां पर भी इस परकार का फॉर्म आपको दे दिया गया है तो मुझे लगता है इस फॉर्म को फिल करके भी आप जो है डिपार्टमेंट आप इबनिंग स्टडी में आप सब्मिट कर सकते हैं तो यह फॉर्म आपको या तो मेरे टेलिगाम चैनल पर मिल जाएगा या आपको यह वीडियो के लिंक ड